Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें बेटा, ठीक है। तो आज हम लोगों को क्या पढ़ना है, लास्ट क्लास में हम लोगों ने प्लांट और एनिमल सेल के डिफरेंस के बारे में पढ़ा था। तो हम लोगों ने ये सीखा कि प्लांट सेल जो होती है उसमें एक एडिशनल लेयर होती है which is called as cell wall, ठीक है। तो Cell Wall एक छोटा टॉपिक है जिसको हम पहले कवर कर रहे हैं, उसके बाद will start the plasma membrane. Cell wall animal cell में नहीं पाई जाती, ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में पाई जाती है। साथ ही साथ ये किन किस और किस में पाई जाती है वो आप ध्यान से समझो। ये फंगल Cell Wall भी हो सकती है, काइटिन की बनी होती है, ठीक है। काइटिन क्या है? It is the N acetyl galactosamine, ठीक है। N acetyl galacto galactosamine, it is what? It is a type of polymer sugar, ठीक है। तो chitin is made up of NAG and NAM. NAG is the N acetyl glucosamine and N acetyl muramic acid. ये मैंने आपको पढ़ाया भी है। N acetyl, N acetyl what? N acetyl glucosamine, glucosamine, ठीक, and N acetyl muramic acid, ठीक है। और हम लोग एन एसिटाइल ग्लूकोजामाइन को कहते हैं नैग और एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड को कहते हैं नैब, ठीक है। इनकी Cell Wall कैसे अरेंज रहती है आप पढ़ सकते हैं, फंगस में मैंने आपको पढ़ाया भी है कि नैग और नैम की अल्टरनेटिव यूनिट्स अरेंज रहती हैं और एक Cell Wall का फॉर्मेशन करती है which is called as chitin. बहुत सारे लोग उसको चिटिन चिटिन बोलते हैं, it is not chitin विटिन बेटा, it is chitin, okay. Now algae में भी Cell Wall होती है which is made up of cellulose, galactose and mannose. ये तीनों जो हैं ये पॉलीमर ऑफ शुगर हैं, ठीक है। ये ग्लूकोज के पॉलीमर ही हैं, गैलेक्टन्स और मैनन्स, ठीक है। मैनोज शुगर है, गैलेक्टोज शुगर है और ये cellulose which is the polymer of glucose. Now plant cell के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। प्लांट सेल किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की, ठीक है। सेल्यूलोज क्या है बेटा? ये एक इनसॉल्युबल, ठीक है, इनसॉल्युबल पॉलीमर है, इनसॉल्युबल पॉलीमर ऑफ शुगर, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि पौधा जो होता है उसको आप कितना भी गीला कर दीजिए, अगर पौधा जीवित है तो वो कभी भी सड़ेगा नहीं, क्योंकि जो सेल्यूलोज होता है वो इनसॉल्युबल होता है वाटर में। पानी डालते रहो डालते रहो कभी सड़ता है, और तुम्हारे ऊपर पानी डाल दें तुम जीवित रहो तो भी सड़ जाओ तुम, क्योंकि हमारे जो Cell Wall होता है, Cell Wall तो है नहीं अपने पास, हमारी सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो पानी से डैमेज हो सकती, पानी से सड़ सकती है, इसलिए हम लोग पानी में सर्वाइव बहुत देर नहीं कर सकते। वो बात अलग है कि जो लोग एनिमल जो पानी में रहते हैं उनका बॉडी स्ट्रक्चर थोड़ा अलग होता है, ठीक है। बट प्लांट वॉल जो होती है, Cell Wall जो होती है, उसमें जिसमें सेल्यूलोज होता है वो इनसॉल्युबल होता है, इसलिए कितना भी पानी आप प्लांट में डालो उससे कोई असर नहीं पड़ता। आगे बढ़े। Now cell wall जो है, मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम बना के बताती हूँ Cell Wall का, जिससे आपको और ज्यादा चीजें क्लियर हो जाएंगी। ध्यान से समझिएगा मेरी बात जो मैं कह रही हूँ। यहाँ पर वैसे मैंने एक डायग्राम बना रखा, आप देख सकते हो। देखो क्या होता है कि प्लांट Cell Wall जो है बेसिकली जो प्लांट Cell Wall है उसके हम लोग मानते हैं कितने लेयर, उसके हमारे पास तीन लेयर होते हैं। पहली लेयर क्या होती है? पहली लेयर होती है lamella, which is called as middle lamella. अब बोलो मैडम सबसे ऊपर आपने लैमिला दिखा रही हो और बता रही हो इसको मिडिल लैमिला, ठीक है। इससे पहले मैं आपको समझाती हूँ, Cell Wall जो होती है वो बेसिकली दो प्रकार की हो सकती है, एक होती है प्राइमरी Cell Wall, एक होती है सेकेंडरी Cell Wall, ठीक है। तो primary cell wall, secondary cell wall और मिडिल लैमिला। पर आप क्या देख रहे हो कि सबसे पहले क्या दिया हुआ है, मिडिल लैमिला। ना अब हम लोग बात करेंगे कि ये मिडिल लैमिला कौन सी चीज होती है, ठीक है। देखो middle lamella is what, middle lamella is the connection. देखो एक सेल जो है वो दूसरी सेल से कैसे जुड़ी रहेगी, सोचो कभी, एक सेल दूसरी सेल से कैसे जुड़ी रहेगी, तो एक सेल दूसरी सेल से जुड़ी रहती है थ्रू द मिडिल लैमिला। कैसे जुड़ी रहती है? Through the middle lamella. समझ में आई बात? मिडिल लैमिला बनी किससे होती है? कैल्शियम और मैग्नीशियम पैक्टेट से। समझ में आई बात? मिडिल लैमिला किससे बनी होती है? मिडिल लैमिला बनी होती है कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पैक्टेट से। आई बात समझ में? ये कैल्शियम और मैग्नीशियम पैक्टेट से बनी होती है, याद रखिएगा ये चीज। कैल्शियम और मैग्नीशियम पैक्टेट ये इनको हार्डनेस प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर आप किसी फ्रूट को देखो ध्यान से तो जब वो कच्चा रहता है तब वो कड़क रहता है, एकदम कड़क, ठीक है। पर धीरे-धीरे क्या होता है, धीरे-धीरे वो सॉफ्ट होता जाता है। तो होता क्या है कि जो मिडिल लैमिला का कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट होता है वो फल के मैच्योर होने के साथ-साथ लूज होता जाता है, टूटता जाता है। तो जितना ज्यादा कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट टूटेगा उतना ज्यादा आपका फल पकेगा। समझ में आई बात? इतनी बात आपको क्लियर हुई? So middle lamella is the outer part of the, um, cell wall of a plant cell which connects the cell from one to another. There is a structure called as plasmodesmata. ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। सो, एक स्ट्रक्चर होता है प्लाज्मोडेस्माटा जिससे एक सेल दूसरे सेल से मिडिल लैमिला के थ्रू जुड़ी रहती है। अब अगर एक सेल को खाना मिल गया है और बहुत ज्यादा हो गया है तो प्लाज्मोडेस्माटा के थ्रू चल चल के फिर, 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 फिर करके दूसरी सेल में पहुंच जाता है। सो प्लाज्मोडेस्माटा क्या है? Plasmodesmata is the connection of your, uh, two cells, ठीक है। तो मिडिल लैमिला आउटर स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर प्लाज्मोडेस्माटा एक कनेक्टिव स्ट्रक्चर पाया जाता है, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं प्राइमरी Cell Wall की। देखो प्राइमरी Cell Wall जो होता है ये जनरली किस जगह पर पाया जाता है? प्राइमरी Cell Wall पाया जाता है मेरिस्टेमेटिक और पेरेन्काइमेटस टिश्यू में, ठीक है। मेरिस्टेमेटिक And parenchymatous tissue, and parenchymatous tissue. ये कौन से सेल हैं बताइए मुझे? अरे भैया, जो सेल हमेशा डिवाइड होती रहती है उसको मेरिस्टेमेटिक सेल कहते हैं, और जो सेल डिवाइड होना बंद हो जाती है वो होती है परमानेंट सेल। आपने पढ़ा है ना नाइन्थ क्लास में, there are two types of tissues, meristematic tissues and permanent tissues. तो जो सेल हमेशा डिवाइड होती रहती है, जो जवान होता है, अब जवान लोग जो है वो हमेशा ग्रोथ करता रहता है। एक बार आपकी हाइट बढ़ गई, प्लांट के साथ हालांकि थोड़ी कहानी अलग है, पर प्लांट में भी there are two types of tissues, one is the meristematic and second is the permanent. आपने देखा होगा कि पेड़ की जो ऊपर की टिप होती है हमेशा वो ग्रोथ होती है। एक बार अगर तना मोटा हो गया तो उसके बाद उसमें कोई ग्रोथ नहीं होती, उसमें सिर्फ सेकेंडरी ग्रोथ होती है जो कि मोटाई बढ़ाती है, गिर्थ बढ़ाती है प्लांट की। समझ में आई बात? तो प्राइमरी Cell Wall कौन सी Cell Wall होती है? प्राइमरी Cell Wall जो होती है वो उन जगहों पर पाई जाती है जहां पर हमेशा डिवीजन चलता रहता है। समझ में आई बात? प्राइमरी Cell Wall जो होती है ये हमेशा सिंगल लेयर की होती है और ये ग्रोइंग रीजन में पाई जाती है प्लांट के। समझ में आई बात? स्ट्रक्चर देख ले हम लोग इसके। चलिए देखिए क्या होता है। So this is the middle lamella. आपको मिडिल लैमेला क्लियर हो गया। Middle lamella is made up of calcium and magnesium pectate. It is connected by the other middle lamella through the plasmodesmata. कोई भी फूड अगर किसी एक सेल को मिल गया है तो वो प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू चलते चलते इस सेल पर आ जाएगा थ्रू द मिडिल लैमेला। ठीक है, ठीक है, ठीक है। नाउ अब आप क्या देख रहे हो, मिडिल लैमेला के बाद आपको दिखाई दे रही है primary cell wall. Primary cell wall हमेशा सिंगल लेयर की होती है। समझ में आई बात? प्राइमरी Cell Wall हमेशा सिंगल लेयर की होती है। किससे बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। सेल्यूलोज जो भी Cell Wall, जो भी Cell Wall सेल्यूलोज से बनी होगी वो हमेशा ये दर्शाएगी कि इस जगह की सेल्स अभी जीवित हैं। समझ में आई बात आपको? अब यहाँ की सेल डिवाइड होती जाएंगी, होती जाएंगी, होती जाएंगी और जो है प्लांट को ग्रोथ करने में मदद करेंगी। समझ में आ गई बात? तो ये वाली जो सेल्स रहती हैं इनके, इनकी Cell Wall जो है सेल्यूलोज की बनी होती है और सेल्यूलोज जो है ये लिविंग सेल दर्शाता है। तो इस Cell Wall पे जो भी सेल्स पाई जाती हैं, प्राइमरी Cell Wall जिसके पास भी होती है, इसका मतलब ये कि वो सेल अभी ग्रो कर रही है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? ठीक है। तो ये Cell Wall जो है अभी ग्रो कर रही है, अभी जवान है ये, ठीक है, अभी तो मैं जवान हूँ, तो जवानी में ग्रोथ होती रहती है। तो जिनके पास भी प्राइमरी Cell Wall होती है मतलब अभी प्लांट जवान है, अभी ग्रोथ कर रहा है, ठीक है। पैक्टिन, पैक्टिन आप क्या देख रहे हैं कि लेमिला में भी है और सपोर्ट कर रहा है। Pectin is what? It is a sugar बेटा। तो ये सेल्यूलोज के स्ट्रैंड्स को पकड़े हुआ है कि तुम जाओ नहीं, क्योंकि तुम चले जाओगे इधर उधर। माइक्रोफाइब्रिल्स जो सेल्यूलोज के जो थ्रेड्स आपको दिखाई दे रहे हैं, अगर इधर उधर चले जाएगा तो प्राइमरी Cell Wall टूट जाएगी, और एक बार Cell Wall टूट गई तो आसानी से कोई भी चीज सेल मेम्ब्रेन से अंदर घुस सकती है, ठीक है। नाउ जो आपका <clears throat> प्राइमरी Cell Wall होती है, it is made up of cellulose.
Hemicellulose, some pectins and some proteins, ठीक है। और ये जो हेमीसेल्यूलोज होते हैं ये सब जो है प्राइमरी Cell Wall में पाए जाते हैं और कुछ प्रोटीन्स भी पाए जाते हैं, ठीक है। नाउ अगर कोई प्लांट ग्रोथ कर रहा है कंटिन्यूअसली तो प्राइमरी Cell Wall के नीचे कौन सी क्या पाया जाएगा, डायरेक्ट प्लाज्मा मेम्ब्रेन। पर अगर कोई प्लांट बूढ़ा हो चुका है, अगर कोई प्लांट बूढ़ा हो चुका है, नहीं मान रहा है, कोई प्लांट बूढ़ा हो चुका है, नहीं मान रहा है, तो होता क्या है कि प्राइमरी, प्राइमरी जो Cell Wall होती है, अब उसकी मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो होती हैं वो डिवाइड होना बंद हो जाती हैं और उसके ऊपर होता है एडिशन ऑफ लेयर। देखो क्या होता है, there are two types of growth, primary growth and secondary growth. Secondary growth में हम जाइलम टिश्यूज को बढ़ाते हैं, जाइलम टिश्यूज मतलब तने को मोटा करते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिशन और पानी मिल सके, ठीक है। अब ये चीज हम लोग पढ़ेंगे, प्लांट का जब एनाटॉमी पढ़ेंगे तब मैं आपको सिखाऊँगी, ठीक है। तो सेकेंडरी Cell Wall क्या होती है, जब कोई प्लांट मोटा हो जाता है, ठीक है, जब कोई प्लांट मोटा हो जाता है तो मोटे वाले प्लांट में प्राइमरी Cell Wall के ऊपर और बहुत सारी वॉल्स लगती जाती हैं, लगती जाती हैं, लगती जाती, पर there is a difference between primary and secondary cell wall. Primary जो Cell Wall होती है वो लिविंग और सेल्यूलोज की बनी होती है, जबकि जो सेकेंडरी Cell Wall होती है वो सेल्यूलोज की नहीं बनी होती, वो लिग्निन की बनी होती है, सुबेरिन की बनी होती है। लिग्निन और सुबेरिन क्या है? लिग्निन और सुबेरिन जो है ये पॉलीमर्स हैं जो Cell Wall को एक डेड अपीयरेंस देते हैं। इसीलिए किसी भी मोटे ट्री को अगर आप बाहर से काटेंगे तो वो एकदम हार्ड और वुडी दिखाई देगा। तो secondary cell wall helps in the formation of wood, लकड़ी बनाने में काम करता है। समझ में आई बात? तो ये किसके ऊपर होते हैं? प्राइमरी Cell Wall के ऊपर। So mature cell more layer added to the internal primary wall, it brings to the thickening of cell wall. कितना प्लांट मोटा होगा वो सेकेंडरी Cell Wall पे डिपेंड करता है। देखो क्या है, प्राइमरी Cell Wall जिसके पास होती है ना वो हमेशा छरहरा होता है, दुबला पतला होता है, पर जिसके पास सेकेंडरी Cell Wall, जितनी ज्यादा सेकेंडरी Cell Wall होगी उतने आप मोटू होगे, ठीक है, प्लांट आप नहीं। Now it forms the harder woody parts of the plant. मैंने आपको बताया कि if the secondary cell wall is बहुत मोटी, अगर आपका प्लांट बहुत पुराना है, वो ट्री में कन्वर्ट हो गया, इसका मतलब ये कि उसके पास बहुत सारी सेकेंडरी सेल वॉल्स हैं which is made up of suberin and lignin, they are dead tissues, ठीक है। चलो परमानेंट टिश्यूज के बारे में आप लोगों को पढ़ना है, ओके। नाउ तो आप लोगों ने क्या क्या देखा, हम लोग एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं, आ जाइए। तो सबसे पहले हमारे सेल के ऊपर क्या थी, मिडिल लैमिला। क्या थी हमारे पास, मिडिल लैमिला, ठीक है। उसके बाद आई, उसके बाद क्या आई, उसके बाद आई प्राइमरी Cell Wall, ठीक है। ये है प्राइमरी Cell Wall, ओके, बना देती हूँ थोड़ा अच्छे से। सो ये कौन सा प्लांट है, लिविंग प्लांट है, ठीक है। ये कौन सा प्लांट है बेटा, लिविंग प्लांट है। आ जाओ देखो यहाँ पे लिख दे रही हूं मैं। So this is the middle lamella. Hmm hmm So this is the middle lamella, ठीक है, मिडिल लैमिला, ठीक है। Now this is what, this is the primary cell wall, ठीक है, ओके। अब एक सेल से आपने दूसरी सेल को कनेक्ट करना है ना, अगर आपको एक सेल से दूसरी सेल्स को कनेक्ट करना है तो कैसे करोगी, ठीक है, थोड़ा सा इसको दूर दूर बनाओ। सो, अगर आपको एक सेल से दूसरी सेल को कनेक्ट करना है तो कैसे करोगे, ये एक cell wall है, ठीक है, और ये इसकी दूसरी, ये इसकी दूसरी, ये प्राइमरी cell wall है इसकी। अब एक सेल से दूसरी सेल को कनेक्ट करना है, so there is a tissue, white colour, where is the white colour, here it is. So यहाँ पर एक टिश्यू होगा, ये व्हाइट कलर अच्छा नहीं है, चलो मैं दूसरा सेलेक्ट करती हूँ। सो यहाँ पर एक टिश्यू होगा, ये देखिए यहाँ पे मैं व्हाइट कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे कुछ बनाना है। अब क्या बनाना है वो अभी आपको समझ में आएगा। देखिए इन दोनों के बीच में एक कनेक्शन है जिससे कोई भी चीज एक सेल से दूसरे सेल में जा सकती है। It is called as plasmodesmata. क्या कहलाता है ये? प्लाज्मोडेस्माटा, ठीक है। एनसीईआरटी में मैं इसको और एक्सप्लेन करूंगी जब इसकी बूटी पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो ये होता है प्लाज्मोडेस्माटा, ओके। तो ये क्या है, एक जवान सेल है जिसके ऊपर प्राइमरी cell wall है। पर अगर एक बूढ़ी सेल के बारे में बात कर रहे हैं तो भैया ऐसा है कि मिडिल लैमिला तो सबके पास है, मिडिल लैमिला तो कोई नहीं मानेगा, मिडिल लैमिला सबके पास है, ओके, मिडिल लैमिला सबके पास है। पर अब आपने मेरी बात को ध्यान से समझना है, पर इसके नीचे, इसके नीचे अब आएगी सेकेंडरी वॉल। ये देखिए इसके नीचे क्या आ गई, बहुत मोटी सेकेंडरी वॉल। ये देखिए इसके नीचे आ गई क्या, बहुत मोटी सेकेंडरी वॉल, ठीक है, ओके। तो ये कौन सा टिश्यू हो गया, ये हो गई सेकेंडरी cell wall. मैं लिखूंगी यहाँ पर। सो ये है अपनी मिडिल लैमिला एज यूजुअल, ठीक है। ये क्या है अपनी मिडिल लैमिला, और ये क्या है आपकी सेकेंडरी cell wall. कौन आपको ज्यादा मोटी दिख रही है, ये जो है ये आपको मोर थिकर दिख रही है, ज्यादा मोटी दिख रही है। ये क्या प्रोड्यूस करेगी, it produces the secondary growth, produces the secondary growth, ठीक है। ये क्या प्रोड्यूस करती है, प्राइमरी ग्रोथ। क्या प्रोड्यूस करती है, प्राइमरी ग्रोथ। कनेक्शन दोनों का प्लाज्मोडेस्माटा के थ्रू ही होगा, ठीक है ना। अगली बात आप मेरी बात ध्यान से समझो जो मैं बोल रही हूँ, function of cell wall, function of cell wall देखो क्या है, मेंटेनेंस ऑफ शेप। देखो अगर प्लांट सेल के पास सिर्फ सेल मेम्ब्रेन होती तो चीजें ट्रांसपोर्ट, वैसे तो एनिमल सेल जो होती है वो ज्यादा शेप कुछ मेंटेन कर लेती हैं, कुछ नहीं मेंटेन कर पाती क्योंकि इसके पास cell wall नहीं होता। पर इनके पास cell wall है तो जिस सेल का शेप जैसा है वो हमेशा वैसा ही रहेगा, क्योंकि मेम्ब्रेन ज्यादा मचलने की कोशिश भी करे ना तो वो एक डब्बे के अंदर बंद है, which is called as cell wall. Cell wall उन्हें कहीं जाने ही नहीं देगी, ठीक है।
नाउ दूसरी बात यह है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन बहुत ही ज्यादा डेलिकेट होती है, तो आसानी से बैक्टीरिया, फंगस, वायरस सब अंदर घुस सकता है, पर वॉल जो है वो नहीं आने देगी, चल हट निकल यहाँ से। तो Cell Wall जो होती है वो मेम्ब्रेन के ऊपर पाई जाती है और आसानी से किसी भी पैथोजन को, चाहे बैक्टीरिया हो, वायरस हो, फंगस हो, प्रोटोजोन हो, किसी को भी अंदर घुसने नहीं देती। देखो अपने साथ ये है कि अपने पास बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होगा तो डॉक्टर के पास जाके दवाई खा लेंगे, प्लांट थोड़ी कूदता हुआ कहीं जाएगा और दवाई मांगेगा। तो भगवान ने उसको दे के भेजा है कि तुम्हारे पास आसानी से कोई एंट्री ले ही नहीं सकता। Now they have ability to transport the material. आपको भी पता है कि एक Cell Wall दूसरे Cell Wall में बहुत सारे कनेक्शंस होते हैं, which is called as pits and plasmodesmata. तो सेल, एक सेल दूसरे सेल को न्यूट्रिशन आसानी से प्रोवाइड करती रहती है, ठीक है। Now it helps in the cell to cell interaction, ठीक है। Cell Wall जो होती है सेल को शेप देने के साथ दो सेल आसानी से जुड़ी हुई होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं ताकि कोई भी सेल को अगर कुछ मिल गया है तो आसानी से दूसरी सेल्स को दिया जा सके, क्योंकि प्लांट में ट्रेवलिंग जैसा कुछ भी नहीं है। उसमें तो भैया जाइलम है, जाइलम फ्लोएम एक सेल को दे देता है और फिर हर सेल डिस्ट्रीब्यूट कर लेती है। अपने साथ क्या है कि हमको एक एक सेल को देना पड़ता है, अपने पास डिस्ट्रीब्यूशन वाला प्रॉपर्टी नहीं है, इनके पास डिस्ट्रीब्यूशन वाला प्रॉपर्टी है, ठीक है। So this is all about the cell wall. Cell wall के बारे में मैं और ज्यादा आपको पढ़ाऊंगी एनसीईआरटी के टाइम, ठीक है। इतना this is all about cell wall में इतने ही क्वेश्चन बनेंगे और जितना और पढ़ाना वो मैं एनसीईआरटी में पढ़ाऊंगी। So I hope you learn and enjoy the video of cell wall. See you in the next class with a long topic called plasma membrane. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए और अपना बहुत ज्यादा ध्यान रखिए और लेक्चर्स देखते रहिए। Thank you so much.